ये तस्वीरें देखिए, ये वीडियो देखिए, ये किसी दूसरे देश का नहीं है, इसी भारत का है। ये तस्वीर है राजस्थान के मानगढ़ की। आप सोचिए, जयपुर के अंबागढ़ के बाद मानगढ़, जो कि ऐतिहासिक धरती है, जहां 1500 भीलों ने अपनी कुर्बानी दी थी, बांसवाड़ा के मानगढ़ की है, जहां तीन राज्यों के आदिवासी जमा हुए थे। आपको पता है क्यों? पिछले साल आरएसएस ने यहां भगवा फहराया था। उसने कोशिश की थी कि मानगढ़ के इतिहास को मिटा दिया जाए, लेकिन अब आदिवासी समाज सचेत है और उसे पता है कि उसका सम्मान के साथ समझौता हो रहा है। क्या है मानगढ़ का इतिहास और क्यों जमा हुए थे लाखों आदिवासी, और क्यों द्रौपदी मुर्मू जो आदिवासी महिला उनको राष्ट्रपति बनाने के लिए मजबूर हुआ है BJP? ये तमाम बातों पर परत दर परत खुलासा करूंगा। नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. बांसवाड़ा, राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ में पिछले दो तीन दिन पहले हजारों लाखों आदिवासी जुटे। किसी टीवी अखबार ने आपको नहीं दिखाया। एक वीडियो देखा होगा आपने, किरोड़ी लाल मीना जो BJP के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनको किस तरह से जलील किया गया था एक सवर्ण BJP के नेता के द्वारा, और उन्होंने उसको समझाया था कि औकात में रहो, वोट हमारा है, राज हमारा चलेगा। सोचिए, गुरु गोविंद सिंह के नेतृत्व में 1500 भीलों ने यहां अंग्रेजों से लोहा लेते हुए अपनी कुर्बानी दी थी। बड़ा इतिहास रहा है यहां। जालियांवाला बाग के बाद सबसे बड़ा यहां हत्याकांड हुआ था। गुरु गोविंद सिंह भी यहां गए थे। तो ये तमाम जो बड़ी खबरें हैं जो मैं आपको बता के रहा हूं, ये है भीलगढ़ का इतिहास। एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि ये देखिए, राजस्थान में बांसवाड़ा जिले के एक पहाड़ी क्षेत्र है। यहां मध्य प्रदेश और गुजरात की सीमाएं भी लगती है। यहां पर महान संत गुरु गोविंद सिंह के नेतृत्व में 1500 भीलों ने अपना बलिदान दिया था। यह बलिदान आजादी के आंदोलन में अब तक ख्यातनाम जालियांवाला बाग के बलिदान से भी बड़ा था, उससे भी पहले हो चुका था। मानगढ़ धाम बांसवाड़ा जिले के आनंदपुरी से कुछ दूरी पर बना हुआ है। ऐसा स्मारक है जो गुरु भक्ति और देशभक्ति की एक साथ दर्शाता है। करीब 100 साल पहले 17 नवंबर 1913 माघ शिष्य पूर्णिमा पर गुरु का जन्मदिन मनाने के लिए एकत्र हुए हजारों गुरु भक्त को ब्रिटिश सैनिक ने मौत का घाट उतार दिया था। अब सोचिए, यहां आरएसएस कब्जा करना चाहती है। पूरे देश में मांग उठ रही है कि आदिवासी हिंदू नहीं है, ब्राह्मण नहीं है, वो ब्राह्मण धर्म नहीं मानते हैं क्योंकि उसमें ऊंच नीच है, भेदभाव है, जातिवाद है। वो कहते हैं कि हम प्रकृति के पुजारी हैं, हम सिद्धो कान्हू के संतान हैं, हम बिरसा मुंडा के संतान हैं, हम जयपाल मुंडा के संतान हैं, हम अंग्रेजों से लड़ने वाले हैं। सिद्धो कान्हू तिलका मांझी सबसे पहले स्वतंत्रता सेनानी।
लेकिन आरएसएस वहाँ अपना झंडा लहराना चाहती है। उसी कड़ी में द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाया जा रहा है क्योंकि सरना कोड बिल की मांग आग पकड़ रही है। सोचिए कैसे कैसे इतिहास को कब्जा करने की कोशिश हो रही है। भीमा कोरेगांव या मानगढ़, इन तमाम जगहों पर कब्जा करने की कोशिश हो रही है, लेकिन आदिवासी अब सचेत है और जागरूक है और वो सवाल पूछ रहा है कि आखिर हम व्यवस्था में नहीं है, हम आरक्षण हमारा खत्म हो रहा है और तुम हमको किस बात के लिए अपने धर्म में शामिल कर रहे हो। सोचिए, मैं कुछ कोट करूँगा। यदि कोई धर्म महान है तो उसमें अछूत पैदा कैसे हो सकते हैं, और अगर अछूत पैदा होते हैं तो वह धर्म महान कैसे हुआ? आपको पता है गुरु गोविंद सिंह ने जितनी किताबें लिखी हैं उन्होंने वो तलवारें भी उठाई है। और याद कर लीजिए, इतिहास देख लीजिए, गुरु गोविंद सिंह की पूरी लड़ाई किन के खिलाफ है, कितनी लड़ाई मुगलों के खिलाफ है और कितनी लड़ाई यहां के अत्याचारी राजाओं के खिलाफ है। गुरु गोविंद सिंह साहब का देख लीजिए, उन्होंने कलम भी उठाया और उन्होंने हाथी तलवार भी उठाया है। वो बंदा सिंह बहादुर को तो कह देते हैं मुगलों के अत्याचार के खिलाफ भी लड़े, शिवाजी महाराज भी लड़े, लेकिन सवाल यह कि शिवाजी महाराज को अछूत कौन कहता था? भरे राज्य में उन पर तलवार किसने चलाया? संभाजी महाराज का कत्ल किसने किया? ये सब सवाल पूछा जाना चाहिए। और कौन खड़ा होगा इस सब कटघरे में? वो मनुवादी जातिवादी जो अंग्रेजों के भी गुलामी करते थे, जो अंग्रेजों की भी चाकरी करते थे, ऐसे लोगों से सवाल पूछा जाना चाहिए। तो इतिहास को काबर लेने जाओगे तो पुष्प वर्षा होगी, नौकरी मांगने जाओगे तो लठ वर्षा होगी। अब निर्णय आपको करना है। तो सोचिए, आदिवासी अस्मिता को खत्म करने की कोशिश हो रही है, उनके आरक्षण को खत्म किया जा रहा है, उनको सिर्फ झुंझुना थमाया जा रहा है, उनको कहा जा रहा है कि तुम हिंदू हो। और हिंदू भी इसलिए बोल रहे हैं कि इनकी मजबूरी है। ये अपने आप को ब्राह्मण सनातनी धर्म कहते हैं, ये अपने आप को भगवान का संतान कहते हैं। इसका मतलब तुम अपने भगवान के संतान हो तो तुम अपने भगवान को मानो, हम संविधान के संतान हैं तो हम संविधान को मानेंगे क्योंकि हमको संविधान से हक अधिकार मिला है। मनुवादी कहते हैं कि भगवान से हमारा सीधा रिश्ता है, हम भगवान के अवतार हैं, हमें पूजो। सोचिए किस तरह का खेल चल रहा है इस देश में। इतिहास को अपनाया जा रहा है, कोई टीवी अखबार इस पर बहस नहीं करेगा, कोई आपको नहीं दिखाएगा। इसी डर से आरएसएस और BJP जो पूरे देश में पैन इंडिया जो आंदोलन चल रहा है, इस देश में 20 से 25 करोड़ आदिवासी हैं, वो जो आंदोलन चला रहे हैं और बाबा साहेब, बिरसा मुंडा, जयपाल मुंडा, इन तमाम लोग के आंदोलन को बढ़ाया जा रहा है। वो कह रहे हैं, हम सरना कोड बिल की मांग करते हैं, हमारा आरक्षण बचे, हमें संविधान में जो अधिकार है वो बचे, हमारा जल जंगल जमीन बचे। आप सोचिए, आदिवासी की लड़ाई लड़ने वाले हिमांशु कुमार की याचिका खारिज कर दी जाती है और पांच लाख का जुर्माना कर दिया जाता है। वहीं विजय माल्या को दो हजार का जुर्माना। क्या क्या चल रहा है साहब इस देश में? और बोलने वालों को जेल में डाल दिया जा रहा है। रुपेश कुमार एक आदिवासियों की आवाज उठाने वाले पत्रकार को जेल में डाल दिया जाता है। हिमांशु कुमार पर पांच लाख का जुर्माना ठोक दिया जाता है। वरवर राव जेल में है, गौतम नौलखा जेल में है, तेलतुमरे जेल में है। और अब इनके इतिहास को भी कब्जा करने की कोशिश है। कितने आदिवासी संसद में हैं, कितने आदिवासी एमएलसी और RAJYASABHA में हैं? रिजर्वेशन के अलावा आज भी वो चुनाव नहीं जीत पा रहे हैं। उनके लिए स्कूल नहीं है, कॉलेज नहीं, यूनिवर्सिटी नहीं है। मीना समुदाय को लीड करना चाहिए, वो सिस्टम में भी है, पढ़े लिखे हैं। इस देश में आदिवासियों के हाथ में कलम पकड़ाना होगा और ढूंढना पड़ेगा कि वो कौन लोग थे जिन्होंने उनको नक्सली बनने के लिए मजबूर किया और नक्सली बनाकर उनकी हत्या करवाई और उनके नाम पर पैसे उठाए। अगर आदिवासी समाज जयपाल मुंडा, बिरसा मुंडा, तिलका मांझी, सिद्धो कान्हो इनके रास्ते पर चलेगा तो उनको अधिकार मिलेगा। उनके इतिहास को खत्म किया जा रहा है और इसलिए वो सरना कोड बिल की मांग कर रहे हैं। और इसीलिए आदिवासियों को बहकाने के लिए, बरगलाने के लिए द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति का कैंडिडेट बनाया गया है। वो चुनाव जीत भी जाएं, लेकिन सवाल है कि कौन उनको यहां के मूल निवासी के बदले वनवासी कह रहा है, कौन उनके बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में जाने से रोक रहा है, कौन उनका आरक्षण खत्म कर रहा है, कौन उनके जल जंगल जमीन का पर हथियाना चाह रहा है, कब्जा कर रहा है, उसकी जाति पता कीजिए। और तब पता चलेगा कि मीना समुदाय हो चाहे इस देश के तमाम आदिवासी समुदाय हो, उनके हक अधिकार को कौन छीन रहा है। मैं इसलिए कहता हूं कि इस देश में सबसे पहले हुल जोहार आदिवासियों ने किया है। इस देश के वो मूल निवासी है, उनका इस देश पर अधिकार है और उनके इतिहास से छेड़छाड़ ठीक नहीं है। अगर वो कह रहे हैं कि वो सरना कोड बिल मांग रहे हैं तो उनको चाहिए। वो प्रकृति को मानने वाले, इस देश को बचाने वाले हैं, वो प्रकृति को बचाने वाले लोग हैं, लेकिन उनके नाम पर राजनीति हो रही है। लेकिन क्या मजाल है कि टीवी अखबार इस मामले को उठाएगा। National Dastak की लगातार कोशिश होती है कि जो बहुसंख्यक आबादी है, शोषित वंचित समाज है, उसकी आवाज़ आप तक पहुंचाई जाए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।